दोस्तो टीव इंडेस्ट्री का मोस्ट पॉपुलर सीरियल अनुपमा आज दर्शकों की पहली पसंद बन गया है। इस सीरियल में हर एक किरदार अपनी सांदार भूमी का निभाते हुए नजर आ रहे हैं। और उनी में से एक किरदार है अनुपमा की सास और वनराच की मा लीला शा का जो कि सीरियल में हर एक परिस्तिती को समझती हैं और हमेशा ही अपने परिवार को बांद के रखने की पूरी कोशिश करती हैं। इसके चलते दर्शकों को ये किरदार काफी ज़्यादा पसंद आ रहा है। और यही वज़ा है कि इस किरदार में नजराने वाली अदाकारा अद दर्शकों का खूब प्यार बटोर रही हैं। लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं गुचराती वेश भूसा में लीला शा के किरदार में नजराने वाली अभी नेतरी रियल लाइफ में बेहती ज़्यादा स्टाइलिस हैं। अगर आप भी इनकी रियल लाइफ तस्वीरों को देखना चाते हैं तो हमारे साथ बने रहे इस वीडियो के अततक और साथी इस अभी नेतरी के लिए हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूले। स्टार प्लस के सीरियल अनुपा में बाग के किरदार में नजरा रही अभी नेतरी का स्ली नाम अलपना बुझ हैं जिनका जन 25 सितंबर 1972 को गुजरात में हुआ था जिस बढ़ स्टे में के यहीं इन्डस्ट्री में कोई परिशानी नहीं आई। जिसके चलते इन्होंने छोटी सी उम्र में मराथी ठेयर में काम करना शुरू कर दिया थाος समय फेयर में काम करना ने के बाद उन्होंने साल 2010 में टलीविजन के सीरियल पाप और पोल से तीविंड इंडस्ट्री में कदम रखा जिसके बाद ये मर्द का नया सरूप सरस्वती चंद बालवीर जैसे शो में नजर आई जिसके चलते आज ये टीव इंडस्ट्री जाना माना नाम बन चुकी है और अगर हम बात करें शो में लीला शाह का किर्दार निभाने वाली अलपना पर बड़ी सी बिंदी में देखा जाता है तो वहीं ये रियल लाइफ में इसे इस करेक्टर से बिलकुल अपोजिट है रियल लाइफ में ये साड़ी नहीं बलकि काफी जादा मौडन और स्टाइलिस ड्रेस्स केरी करती है इसे के साथ आपको बता दे ये असल जिन्दगी में सिर्फ जूड़ा नहीं बलकि कई अलग-अलग हेर स्टाइल्फ में भी नजर आती है जिसके चलते दर्श्य को इनका नया नया रूप देखने को मिलता रहता है रियल लाइफ में ये अपने मेकप फेस्टाइल और कपड़ों के चलते काफी जादा यंग भी नजर आती जयासा की आप इनके इन तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं हुए बात करें इनकी प्रसनल लाइफ के बारे में तो आपको बता दे इन्होंने सालों पहले मेहुल भुझ से शादी की थी जो की आज एक बेटी के माता-पिटा भी बन चुके हैं आपको बता दे इनके प माम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले